trlss classes में आप लोगों का स्वागत है और इस वीडियो लेक्चर में CLASS XI MATH'S के चैप्टर नंबर थ्री के एक्सरसाइज थ्री पॉइंट थ्री के बारे में समझेंगे, इंपॉर्टेंट फार्मूला एंड कंसेप्ट को समझेंगे। तो इसमें जो मेनली जो बताया गया trigonometric functions of sum and difference of two angles के बारे में बताया गया। तो इस जैसे कुछ फार्मूलाज हैं, sine minus x minus sine x होता है, cos minus x cos x होता है, ये तो पिछले क्लास में बताए थे। लेकिन यहाँ पर एक फार्मूला है कॉस एक्स प्लस वाई, मतलब अगर सम ऑफ टू एंगल्स हो तो उसका फार्मूला होता है cos x into cos y minus sine x into sine y. कहाँ यूज होगा? जैसे सपोज हम लोग को निकालना है कॉस सेवेंटी फाइव डिग्री का वैल्यू, तो हमारे पास डायरेक्ट कोई फार्मूला नहीं है कॉस सेवेंटी फाइव डिग्री का निकालने का। तो हम लोग कैसे करेंगे इसको, हम लोग cos forty five degree plus thirty degree कैसे लिख सकते हैं। तो ये एक्स के जगह में आ जाएगा, ये वाई के जगह में आ जाएगा, तो ये फार्मूला हो जाएगा cos forty five degree into cos thirty degree minus sine forty five degree into sine thirty degree. और हम लोग cos forty five cos thirty sine forty five sine thirty का वैल्यू पता है, तो इस कॉस सेवेंटी फाइव डिग्री का वैल्यू निकल जाएगा इस फार्मूला के बेसिस पर। उसी तरीके से कॉस एक्स माइनस वाई हमारा होता है cos x cos y plus sine x sine y. तो इसमें भी हम लोग क्या करेंगे, सपोज कॉस फिफ्टीन डिग्री का वैल्यू निकालना है, तो कॉस फिफ्टीन डिग्री का डायरेक्ट तो हम लोग को फार्मूला याद नहीं है, तो इसको हम लोग सेट करेंगे ऐसे एंगल में जो फार्मूला याद हो, जैसे cos forty five degree minus thirty degree, फिर ये फोर्टी फाइव की जगह में एक्स आ जाएगा, थर्टी की जगह में वाई आ जाएगा, तो फिर यहाँ से cos forty five into cos thirty plus sine forty five into sine thirty और cos forty five cos thirty और साइन फोर्टी फाइव साइन थर्टी का अलग से फार्मूला वैल्यू रख देंगे तो याद। तो फिर ये इस तरीके से मतलब अलग ये फार्मूले से अलग अलग एंगल्स जो इसका एंगल निकालना डिफ़िकल्ट है वो मतलब निकाल सकते हैं हम लोग। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फार्मूला है। बाकी ये तो पता है sine x plus y sine x cos y plus cos x sine y sine x minus y sine x into cos y minus cos x into sine y tan x plus y tan x plus tan y one minus tan x into tan y tan x minus y tan x minus tan y divide by one plus tan x into tan y हो गया, कॉट एक्स प्लस वाई हो गया cot x into cot y minus one divide by cot y plus cot x, cot x minus y हो गया cot x into cot y plus one divide by cot y minus cot x. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फार्मूला है, चार फार्मूला है कॉस टू एक्स के, जब क्वेश्चंस करेंगे तो आएगा। कॉस टू एक्स होता है cos square x minus sine square x. ये बताते हैं ट्वेल्थ क्लास में ये सारे फार्मूले काफ़ी यूज़ होने वाले हैं, ऐसा नहीं कि इसी चैप्टर में यूज़ होगा, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये सारे फार्मूला याद करना। कॉस टू एक्स हो जाता है two cos square x minus one, cos two x का one minus two sine square x भी हो जाता है, और कॉस टू एक्स जो है one minus tan square x divided by one plus tan square x भी होता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद साइन टू एक्स के फार्मूला है two sine x into cos x, sine two x two tan x by one plus tan square x भी होता है। Tan two x two tan x by one minus tan square x होता है। को साइन थ्री एक्स होता है three sine x minus four sine x का cube, cos three x four cos cube x minus three cos x, tan three x बराबर three tan x minus tan cube x one minus three tan square x. और अगर cos c plus cos d मतलब cos x plus cos y हो तो simply two cos x plus y by two into cos x minus y by two हो जाता। Cos x minus cos y minus two sine x plus y by two into sine x minus y by two होता है। Sine x plus sine y जो होता है two sine x plus y by two into cos x minus y by two होता है। Sine x minus sine y two cos x plus y by two into sine x minus y by two होता है। Two cos x cos y जो होता है cos x plus y plus cos x minus y होता है, और minus two sine x into sine y cos x plus y minus cos x minus y होता है। Two sine x into cos y जो होता है वो two sine x plus y plus sine x minus y होता है। Two cos x into sine y sine x plus y minus sine x minus y होता है। तो आज के इस वीडियो लेक्चर्स में हम लोग एक्सरसाइज 3.3 जो स्टार्ट कर रहे हैं उसके जो इम्पोर्टेंट फार्मूलाज हैं उसके फार्मूलाज को समझें तो ये काफ़ी हेल्पफुल होगा। जैसे साइन बता दिए, साइन 75 का अगर निकालना है वैल्यू, या फिर टेन सेवेंटी फाइव डिग्री निकालना है, है ना, तो ये छः क्वेश्चन दिया जा रहा है। टेन सेवेंटी फाइव डिग्री का वैल्यू निकालिए, cos seventy five degree, cos fifteen degree, sine fifteen, tan one zero five degree, tan fifteen degree. इसमें जो फार्मूला बताया गया है उसमें से आप देखो कौन सा फार्मूला आप यूज़ करोगे सम माने, और उसके बेसिस पर ये वैल्यूज़ को आप निकालो और इसका आंसर्स को आप भेजो। तो और भी, भी ग्रेजुअली वीडियो लेक्चर अपलोड करेंगे तो आप अपना सजेशन भेज सकते हो और अपने दोस्तों को भी ये शेयर करो ताकि औरों को भी बेनिफिट मिल सके आने वाले वीडियो लेक्चर से। Thank you.